नमस्कार दोस्तों, लेकर आया हूं आपके लिए एक और Indian Army की भर्ती। तो बने रहिए मेरे साथ और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि अगली भर्ती का अपडेट आपको टाइम पे मिल सके। चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। आपको soldier general duty all arms की वैकेंसी बताऊंगा, सोल्जर टेक्निकल की, soldier technical nursing assistant, nursing assistant veterinary की, soldier clerk store keeper technical arm, soldier tradesman all arms tenth pass. तो ये कुल मिला के वैकेंसी और सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास। जैसा कि आप सब जानते हैं, सोल्जर जीडी के लिए सिर्फ सोलह से सत्रह से साढ़े सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल तक एज लिमिट चाहिए होती है। बाकी सबकी एज लिमिट साढ़े सत्रह साल से लेकर तेईस साल तक है। तो इसमें कौन अप्लाई कर पाएगा ये मैं बताऊं इसके पहले आपको बता दूं, जैसा कि मैं हर बार बताता हूं, समझ आएगा डॉट इन हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पेज, जिसके ऊपर मिलेगी Indian Army की हर भर्ती की अपडेट। आप लोग यहां पे आइए और स्टेट पढ़िए, डिस्ट्रिक्ट पढ़िए, नोटिफिकेशन पढ़िए और डेट पढ़िए और लास्ट डेट पढ़िए और उसी के साथ नोटिफिकेशन पे क्लिक करके डाउनलोड कीजिएगा। ठीक है, तो अभी ये अंडमान की वैकेंसी नहीं है जो मैं बताने वाला हूं, ये चीज ध्यान रखिएगा, ये किसी और स्टेट की है। तो फिलहाल यहां पे मैं बता रहा हूं कि और भी भर्तियां अपडेट हैं जिनके बारे में मैंने नहीं बताया, लेकिन यहां पे अपडेट कर चुका हूं। तो आप लोग जरूर इस पेज पे आए और साथ में अप्लाई कैसे करना है उसकी वीडियो पाएं और साथ में अप्लाई का लिंक पाएं। I hope आपको समझ आ गया होगा। आया तो लाइक करें, शेयर करें। और आपको बताना चाहूंगा ये जो भर्ती है ये आई है बारह डिस्ट्रिक्ट ऑफ ईस्ट बिहार की, जिसके अंदर अररिया, बंका, बेगूसराय, बगलपुर है, केथार है, गगारी कघारिया कुछ करके है, किशनगंज है और मधेपुरा है और मुंगेर है, पूर्णिया है, सहरसा है एंड सुपाल है कुछ करके, ये बिहार की। ये लोग ऑनलाइन रजिस्टर करेंगे पांच नवंबर से उन्नीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक और इनके एडमिट कार्ड आएंगे बीस से तीन जनवरी दो हज़ार बीस के बीच में और चार जनवरी से सोलह जनवरी की रैली हो जाएगी। तो चलिए अब बढ़ते हैं फिजिकल के ऊपर और कुछ रिलैक्सेशन के ऊपर और कुछ डॉक्यूमेंट को लेकर। तो चलिए बढ़ते हैं।
सोल्जर जनरल ड्यूटी या सोल्जर जीडी कहिए तो इसमें एज लिमिट साढ़े सत्रह साल से लेके इक्कीस सालों तक मानी जाती है। आप दसवीं पास होने चाहिए, पैंतालीस परसेंट सभी सब्जेक्ट को, को मिला के बनने चाहिए, जैसे कि हिंदी, इंग्लिश, मैथ, इन सब के नंबर मिला के आपकी पैंतालीस परसेंट मार्क्स बनने चाहिए। अगर बात करें एक एक सब्जेक्ट में कितने होने चाहिए मिनिमम, तो वो तैंतीस परसेंट होने चाहिए, यानी कि सौ में से तैंतीस मार्क्स। और अगर ग्रेड है किसी के तो मिनिमम डी ग्रेड तो होना जरूरी है। किसी ने बारहवीं की है, ग्रेजुएशन की है, उसको कोई छूट नहीं मिलती है।
Soldier clerk, store keeper, technical, all arms की बात करें तो इसमें एज लिमिट साढ़े सत्रह साल से लेकर तेईस साल तक है। आपकी क्वालिफिकेशन बारहवीं पास किसी भी स्ट्रीम में है चल जाएगी। आपके टोटल मार्क्स साठ परसेंट होने चाहिए। सभी सब्जेक्टों में एक एक सब्जेक्ट की बात करें तो पचास परसेंट पचास परसेंट होने जरूरी हैं। और आपने इंग्लिश सब्जेक्ट तो पढ़ा होना चाहिए बारहवीं के अंदर, साथ में आपने मैथ या अकाउंट या बुक कीपिंग, इन तीनों में से एक सब्जेक्ट पढ़ा होना चाहिए बारहवीं में, और इन दोनों सब्जेक्टों की भी परसेंटेज फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होना जरूरी है। Soldier nursing assistant, nursing assistant veterinary की भी पोस्टें हैं, तो इसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें एज लिमिट साढ़े सत्रह साल से लेकर तेईस साल तक, बारहवीं पास, साइंस स्ट्रीम, इसमें आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश पढ़ी होनी चाहिए। ओवरऑल परसेंटेज मिनिमम पचास परसेंट होने चाहिए और चालीस परसेंट हर एक सब्जेक्ट में होने अनिवार्य है, इस चीज का ध्यान रखें। सोल्जर ट्रेड्समैन आठवीं, जिसमें आपको एस वाई हाउस कीपर और एम एस कीपर की पोस्ट मिलती है, उसमें आपके तैंतीस परसेंट होने जरूरी है। इसमें भी आपकी ओवरऑल परसेंटेज जो है वो तैंतीस परसेंट होना जरूरी है, यानी कि एक एक सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट होना तो जरूरी है। सोल्जर ट्रेड्समैन जो टेंथ पास होता है उसमें आप मिनिमम टेंथ पास होने चाहिए और एक एक सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट होना जरूरी है। आप soldier technical and soldier technical ammunition ammunition examiner की पोस्ट के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो साढ़े सत्रह साल से लेके तेईस साल तक एज लिमिट होती है। इसमें भी आपकी बारहवीं पास होना बहुत जरूरी है, साइंस में पढ़ी होनी चाहिए, आपने physics, chemistry, math and English subject पढ़ा होना चाहिए और आपके पचास परसेंट ओवरऑल सभी सब्जेक्टों को मिला के होने चाहिए। और बात करें एक एक सब्जेक्ट की तो चालीस परसेंट हर एक सब्जेक्ट में होने चाहिए, यानी कि सौ में से चालीस चालीस सब में लिए होने चाहिए। इसमें भी आपको कोई छूट नहीं मिलती चाहे आपने ग्रेजुएशन की है।
दोस्तों अप्लाई करने के बाद आप लोगों को फिजिकल फिटनेस टेस्ट देना होता है। जब आप रैली में जाते हैं तो वहां पे आपकी एक पॉइंट छह किलोमीटर की रनिंग होती है, जिसमें दो मार्क्स होते हैं, एक तो होते हैं फुल मार्क्स, एक होते हैं कम मार्क्स। देखिए अगर आप रनिंग पांच मिनट तीस सेकंड के अंदर कवर कर लेते हैं तो आपको साठ मार्क्स मिलते हैं, याद रखिए तीस सेकंड के पहले पहले, ठीक है। और अगर आप तीस सेकंड के ऊपर चले जाते हैं और पैंतालीस सेकंड के अंदर कवर करते हैं तो फिर आपको मिलते हैं अड़तालीस मार्क्स, इस चीज का ध्यान रखिए। दोस्तों आपके बीम पुलअप्स होते हैं, ये आपको डंडे के ऊपर लटकना होता है, तो इसमें आपको दस पुलअप्स मैक्सिमम मारने हैं जिसके आपको चालीस मार्क्स मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप दस नहीं मारते हैं, नौ मारेंगे तो तैंतीस मार्क्स मिलते हैं, आठ मारोगे तो सत्ताईस मार्क्स मिलते हैं, सात मारोगे तो इक्कीस मार्क्स मिलते हैं, छह पुलअप्स मारोगे तो सोलह मार्क्स मिलते हैं। उसके बाद एक नाइन फीट का डिच होता है, जिगजैग बैलेंस होता है। नाइन फीट का डिच जंप लगाना होता है, खड्डे के पार, खड्डे को पार करना होता है। जिगजैग बैलेंस एक डंडे के ऊपर चल के दिखाना है। तो ये दोनों तो सिर्फ आपने क्वालिफाई करने हैं और रनिंग में और बीम में आपको मार्क्स लेने होते हैं। दोस्तों इसके बाद आपका फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होता है, फिर मेडिकल टेस्ट होता है। मेडिकल टेस्ट के लिए हमने काफी वीडियोस बनाई हैं, डिस्क्रिप्शन में दी हैं, तो वो चीजों को ध्यान रखिएगा और तभी मेडिकल देने जाइए।
उसके बाद आपका रिटन टेस्ट हो जाता है। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको करनी होती हैं रैली के दौरान।
चलिए दोस्तों, फिजिकल फिटनेस टेस्ट हो गया, सिलेक्शन होगी। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट की। तो डॉक्यूमेंट में एडमिट कार्ड, बीस फोटोस आपने कलर लेके जानी है, व्हाइट बैकग्राउंड, एजुकेशन सर्टिफिकेट में मार्कशीट अपनी और डिप्लोमा लेके जाइए, डोमिसाइल यानी कि मूल निवास लेके जाइए, कास्ट सर्टिफिकेट जिनके पास है वहीं लेके जाएंगे, रिलेशनशिप सर्टिफिकेट वहीं लेके जाएंगे जिनके पास है, रिलीजन सबको नहीं लेना, स्कूल का करेक्टर सर्टिफिकेट या फिर पुलिस का या सरपंच का एक बनवा लीजिए, ये ले जाइए, अनमैरिड सर्टिफिकेट जो इक्कीस सालों से कम है, और रिलेशन सबको नहीं चाहिए, एन सी सी का सबको नहीं चाहिए, स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट सबको नहीं चाहिए, एक एफिडेविट है ये आपको तहसील कोर्ट से मिल जाएगा, दस रुपए का बनेगा, फॉर्मेट पी डी एफ के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, यहीं आप उनको बताइए, उनको बोलिए आर्मी की भर्ती देखनी है, वो आपको गाइड कर देंगे। उसके बाद सिंगल बैंक अकाउंट है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, इन तीनों में से कोई। तो दोस्तों ये थी पूरी डॉक्यूमेंट की लिस्ट। मैं एक बार फिर से आपको सिलेक्शन प्रोसेस बता दूं। यहाँ पे सबसे पहले होगा फिजिकल, उसके बाद आप लोगों का होगा फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट, फिर होगा मेडिकल और फिर होगा रिटर्न। तो ये चीज है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, कैसा लगा कमेंट करके मुझे जरूर बताइए, और अपनी स्टेट की भर्ती की अपडेट के लिए आप अपनी भर्ती आप किस स्टेट के रहने वाले हैं वो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और वीडियो कैसी लगी ये भी जरूर बताइए, और अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और लोगों तक पहुंचाने की ज्यादा से ज्यादा कोशिश कीजिएगा। मिलता हूं आपके साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। समझ आया क्या?